दोस्तों नमस्कार। Thermal Processing के कंसेप्ट्स के बाद, canning का पूरा प्रोसीजर समझने के बाद अब समय है कि हम लोग थोड़ा सा canning के डिफेक्ट्स के बारे में बात करें कि what are can defects. Can defects क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, कहां कहां पे कुछ कुछ इश्यूज हो जाते हैं जिसकी वजह से can defects हो सकते हैं। क्या वो can defects processing की वजह से होते हैं या मैन्युफैक्चरिंग की वजह से होते हैं या टिन प्लेट की वजह से होते हैं या स्ट्रक्चर्स जो हमारे कंपोनेंट्स हैं कैन के उसकी वजह से होते हैं या फिर कोई और रीजन, हैंडलिंग से रिलेटेड रीजन हो सकता है। तो इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे आज के वीडियो में और देखेंगे कि भाई can defects किस टाइप से हो सकते हैं और हम उसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है SK Sharma और क्वेश्चन पूछने से कभी मत डरना। बात कर रहे थे canning के डिफेक्ट्स की कि भाई canning के डिफेक्ट्स किस किस टाइप के हो सकते हैं, क्या वो ओरिजिनेट होते हैं मैन्युफैक्चरिंग से, क्या वो ओरिजिनेट होते हैं सीमिंग के दौरान जो हम लोग प्रोसीजर फॉलो करते हैं उससे, या फिर ओरिजिनेट होते हैं प्रोसेसिंग कंडीशन से, अंडर प्रोसेसिंग से, ओवर प्रोसेसिंग से, या फिर फर्दर जो पोस्ट प्रोसेसिंग एनालिसिस होती है, हैंडलिंग होती है उसकी वजह से canning में डिफेक्ट्स आ सकते हैं या कैन के डिफेक्ट्स आ सकते हैं। किस किस प्रकार के डिफेक्ट्स होते हैं, क्या क्या इसकी क्लासिफिकेशंस हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और मैं आपको बताऊंगा एक दो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज, कौन कौन से रिसोर्सेज हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है कि जिसमें हम बहुत डिटेल में पढ़ सकते हैं, जिसको किसी को इंटरेस्ट हो बहुत डिटेल में वो देख सकता है कि किस किस प्रकार के canning के डिफेक्ट्स होते हैं और कैसे उसको हम लोग जानते समझते क्लासीफाई करते हैं। और फिर लास्ट में बात करेंगे कि भाई एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से सात आठ प्रकार के डिफेक्ट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जिसमें से एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस बनते हैं और उनको हम लोग कैसे समझ सकते हैं, कंसेप्चुअलाइज कैसे कर सकते हैं, उसकी डिटेल के बारे में भी बात करेंगे आज के वीडियो में। तो शुरू करते हैं canning की डेफिनेशन से। हमने पिछले वीडियो में भी canning की डेफिनेशन को देखा, समझा था। Canning is a process of preservation of food in hermetically sealed containers by application of heat. तो बहुत ही सिंपल डेफिनेशन हमने डिस्कस करी थी कि किस प्रकार से आ, सिर्फ अगर हीट से ही प्रिजर्व करना होता है लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन के लिए तो उस प्रोसेस को हम लोग canning कहते हैं, अगर वो प्रिजर्वेशन हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर्स में करी जा करी जा रही हो। अब बात करते हैं कि फिर डिफेक्ट को क्या क्या बोलते हैं, डिफेक्ट की क्या डेफिनेशन है। सो डिफेक्ट इज समथिंग और ए लैक ऑफ समथिंग, कुछ और या किसी चीज का lack that results in incompleteness, that results in incompleteness और इनएडिक्वेसी और इम्परफेक्शन।
कुछ कमी रह जाए या कुछ हो जाए जिसकी वजह से या तो इनकम्प्लीटनेस जनरेट हो जाती है या फिर इनएडिक्वेट हो जाता है वो प्रोसेस या फिर इनपरफेक्ट कंडीशंस फाइनली बन जाती हैं। तो ऐसी पर्टिकुलर सिचुएशंस को हम लोग बोलते हैं defect. And this may cause health और फाइनेंशियल और other risks in its normal use. तो अगर कोई प्रोडक्ट डिफेक्ट में आ जाता है, अगर डिफेक्ट हो जाता है, तो हमको जो नॉर्मल यूसेज है उसका, उसमें कुछ ना कुछ इशू इसमें हो सकता है। तो इस प्रकार की कंडीशन को हम लोग कहते हैं डिफेक्ट। अब ये देखेंगे कि डिफेक्ट कैसे कैसे होते हैं, क्या क्लासिफाई उसको हम लोग करते हैं। तो बात करते हैं canning डिफेक्ट्स की और उसकी क्लासिफिकेशन की। तो अगर हम लोग ओरिजिन के बेसिस पे कि भाई वो कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, किस स्टेज में ओरिजिनेट हो रहा है, इसके बेसिस पे अगर हम लोग canning के डिफेक्ट्स को क्लासिफाई करेंगे तो हमारे पास चार क्लासेस बनती है। पहली क्लास आती है मैन्युफैक्चरिंग, कि भाई जो कैन का जो टिन कंटेनर है उसकी मैन्युफैक्चरिंग में अगर कोई दिक्कत है तो फिर क्या कैन डिफेक्ट हो सकता है, canning का डिफेक्ट हो सकता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। It can be burls, burrs और कर्ल, डबल एंड, डीप और weak score line, faulty sealing compound, incomplete curl, pull tab rivet fracture, scrape in die marks and wrinkle curled. तो ये सारे के सारे एग्जांपल्स हैं मैन्युफैक्चरिंग की। भाई टिन प्लेट जब हमने मैन्युफैक्चर करी या जो टिन कैन मैन्युफैक्चर किया, कैन बॉडी मैन्युफैक्चर करी, तो उस टाइम किस किस टाइप के डिफेक्ट्स रह सकते हैं, इसके हिसाब से ये सारे के सारे एग्जांपल्स जो है, these are all the manufacturing defects, manufacturing of the can container. तो पहला क्लास तो ये हो गया। दूसरा क्लास आता है कि जब हम लोग डबल सीमिंग करते हैं, तो double seaming is one of the most important operations जिसके बेसिस पे पूरा का पूरा आपका प्रिजर्वेशन आधारित है। तो डबल सीमिंग के टाइम में कौन कौन से डिफेक्ट्स हो सकते हैं उसके एग्जांपल्स देखो। थोड़ा broken chuck, chuck is broken, clinched only, it is only clinched means sealing नहीं हुआ है, प्रेसिंग नहीं हुआ है, it is only clinched. Then it can be cut over, cut down flange, droop, false seam, fractured seam, insufficient overlap, jumped seam, knock down, curl ends और फ्लेंज, लूज सीम्स। तो ये सारे के सारे एग्जांपल्स क्या हैं, these are the seaming defects. Seaming के दौरान जो डिफेक्ट्स आ गए, all these are the seaming defects. तीसरी कैटेगरी जो आती है that is the processing defects, कि भाई सीम तो ठीक थी लेकिन प्रोसेसिंग के दौरान कुछ कमी रह गई। तो अगर प्रोसेसिंग के टाइम में कुछ कमी रह जाती है तो कौन कौन से डिफेक्ट्स आते हैं, ये है flipper, springer, swell, hydrogen swell, panelling. So ये सारे के सारे एग्जांपल्स क्या हैं, प्रोसेसिंग के डिफेक्ट्स हैं। और मैं आपको बताता हूं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी प्रोसेसिंग के डिफेक्ट्स ही सबसे इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे अंडर ग्रेजुएट एग्जामिनेशन में, इवन एंट्रेंस एग्जामिनेशन में भी जो क्वेश्चंस आते हैं जनरली प्रोसेसिंग डिफेक्ट से आते हैं। Flipper, springer, swell, hydrogen swell से, हार्ड स्वेल, सॉफ्ट स्वेल, इस टाइप के एग्जाम्पल्स इसमें आते हैं। इसके अलावा जो चौथी क्लास है जो कि डिफेक्ट कॉज कर सकती है वो है हैंडलिंग, कि भाई कैन भी बढ़िया बन गया, सील भी हो गया, परफेक्ट हो गया, उसके बाद अगर हम लोग उसको प्रॉपर हैंडलिंग नहीं करते हैं, रगड़ देते हैं, एब्रेजन हो जाएगा। Then chalky side seam, it can be chalky side seam, then crust, cut seam, damaged coating, damaged curl और flange, dent, double seam dent, punctured, scored, ये सारे के सारे एग्जांपल्स क्या हैं, हैंडलिंग डिफेक्ट है। अगर पोस्ट प्रोसेस हैंडलिंग प्रॉपरली नहीं हो रही है, so these are the defects which can happen into the cans. दूसरी जो क्लास है ये बेस्ड ऑन सीवियरिटी। सीवियरिटी कितना, कितना वो खतरनाक डिफेक्ट है, जो डिफेक्ट है उसकी सीवियरिटी कितनी है, कितनी इंटेंसिटी है, कितना खतरा वो हो सकता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस कितने खतरनाक हो सकते हैं, ये वाला जो डिफेक्ट है that is the based upon the severity. तो सीवियरिटी के बेसिस पे हम लोग तीन क्लासेस में इसको डिवाइड करते हैं। पहली क्लास जो होती है क्लास वन, इसको बोलते हैं क्रिटिकल, क्रिटिकल डिफेक्ट्स। दूसरी क्लास जो है दैट इज द क्लास टू, उनको बोलते हैं मेजर डिफेक्ट्स। और तीसरी क्लास है ये है क्लास थ्री, इनको बोलते हैं माइनर डिफेक्ट्स। तो अब देखते हैं कि इसमें क्रिटिकल, मेजर, माइनर में क्या डिफरेंस है। So when the defect is critical, it provides the evidence that the container has lost its hermetic seal. ऐसे एविडेंसेस, ऐसे इंडिकेशंस हमको मिलते हैं जिससे ये पता लगता है कि हर्मेटिक सील अब नहीं रही है, it has lost its hermetic seal and there has been a microbial growth in the can contents. तो पहली बात तो हर्मेटिक सील नहीं रही है और फिर उसके अंदर माइक्रोबियल ग्रोथ हो जाते हैं। अगर इस टाइप की सिचुएशन है, so that kind of defect is called as a critical defect. It is considered as a public health problem. तो भाई क्योंकि अगर सेफ नहीं होगा तो पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम तो हो ही सकती है। और इनके एग्जांपल्स है होल्स, पंक्चर्स, फ्रैक्चर्स, लीकेज, ये सारे के सारे एग्जांपल्स हैं। These are the examples of the critical defects. दूसरे जो डिफेक्ट्स हैं these are called as the major defects, लेकिन इसके कोई विजिबल सिम्टम्स नहीं आ रहे होते, विजिबल साइंस नहीं हमको मिलते। So do not show the visible signs of loss of hermetic seal. ऐसा महसूस नहीं होता है कि हमको हर्मेटिक सील खराब हो गई है, टूट गई है, लेकिन the magnitude is so high that it indicates that the can might have lost its hermetic seal. तो मैग्नीट्यूड इतना बड़ा होता है कि हमको ऐसा महसूस होता है कि भाई कुछ ना कुछ हुआ जरूर है और हर्मेटिक सील हो सकता है खत्म हो गई और डिस्ट्रॉय हो गई। So this requires extensive sampling and testing to prove that it will not cause any public health problem. तो इसके लिए बहुत ज्यादा सैम्पलिंग की जरूरत होती है और बहुत ज्यादा रिसर्च की जरूरत होती है ये एस्टेब्लिश करने के लिए, प्रूव करने के लिए कि भाई अब इससे कोई पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। स्प्रिंजर, फ्लिपर इसके एग्जाम्पल्स हैं और बहुत सारे कैंस ऐसी स्टेजेस में आ जाते हैं, लेकिन हम अधिकतर सिचुएशन में उसको डिस्कार्ड कर देते हैं, हम लोग कोई रिस्क नहीं लेते, ह्यूमन बींग्स के साथ कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। तीसरा जो क्लास है that is called as the minor defects, उनको हम लोग माइनर डिफेक्ट्स कहते हैं। और इसका क्या है कि no adverse effect on the hermetic seal. पहले केस में 100% इफेक्ट था हर्मेटिक सील में, दूसरे केस में पॉसिबल डिफेक्ट था हर्मेटिक सील में, लेकिन तीसरे केस में there is absolutely no effect on the hermetic seal, hermetic seal आपकी इंटैक्ट है। नो पोटेंशियल पब्लिक हैजार्ड, तो अगर हर्मेटिक सील नहीं खराब हुई है तो इसका मतलब पोटेंशियल पब्लिक हेल्थ हैजार्ड्स भी नहीं है, तो इसलिए हमको कोई दिक्कत नहीं। इसका एग्जाम्पल हो सकता है एक dented can that will not stack well on the shelf.
अगर किसी क्लास में, अगर किसी कैन में डेंट पड़ गया है तो हो सकता है वो टेढ़ा हो जाए, टिल्टेड हो जाए, और टिल्ट जब हो जाएगा तो फिर आप उसको स्टैकिंग नहीं कर पाएंगे। टेढ़ा हो गया कैन तो उसके ऊपर एक के ऊपर एक कैन ढेर लगा के रखते हैं, वो नहीं रख पाएंगे। लेकिन इससे कोई पब्लिक हेल्थ हैजार्ड कोई नहीं आता, कोई रिस्क नहीं है पब्लिक को, खाने वाले को कोई खतरा नहीं है, सिर्फ एक डेंट ही पड़ा है। तो ऐसे टाइप के डिफेक्ट्स को हम लोग बोलते हैं द माइनर डिफेक्ट्स। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि मैं एक दो ऐसे रिसोर्सेज बताऊंगा जिसमें कि बहुत ही enormous quantum of information is there. तो पहला रिसोर्स ये है, एक कनाडा गवर्नमेंट का एक डॉक्यूमेंट है, एक पोर्टल है कनाडा गवर्नमेंट का। सो, आप इसको देख सकते हैं inspection dot Canada dot C A. So inspection dot Canada dot C A. अगर हम लोग इसमें देखते हैं तो इसमें लिखा है metal can defects identification and classification, metal can defects identification and classification. तो मेटल कैंस में किस किस प्रकार के डिफेक्ट्स हो सकते हैं, कैसे उसको हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे क्लासीफाई करते हैं, ये सब चीज इसमें बताइए। अगर मैं इसको शेयर करूं कि भाई एग्जैक्टली मैं आपको खोल के दिखाता हूं ताकि आपको अच्छा एक एक्सपोजर हो जाए, तो तो मैं समझता हूं आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो inspect inspection dot Canada dot C A and the metal can defects identification and classification. ये बहुत ही एक कॉम्प्रिहेंसिव बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट है। अगर आप इसको देखेंगे, मैं थोड़ा सा धीरे धीरे स्क्रॉल करके आपको दिखाता हूँ। तो फर्स्ट टॉपिक इसमें इंट्रोडक्शन है, उसके बाद canning की टर्मिनोलॉजी है, बॉडी क्या होती है, बॉडी बीट क्या होता है, फ्लैंज क्या होता है, लैप क्या होता है, नॉच क्या होता है, साइड सीम क्या होती है, साइड सीम को हम लोग कैसे पढ़ते हैं। तो सारे के सारे इसमें क्लासिफिकेशन दे रखी है। थ्री पीस सैनिटरी कैंस, उनकी बॉडी में क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उसके बारे में लिख रखा है। टू पीस कैंस में क्या होता है उसके बारे में भी लिख रखा है। और उसके बाद can ends, conventional can ends कैसे होंगे, कर्ल होगा, कोडिंग होगी, मैन्युफैक्चरर्स एंड होगा, सीलिंग कंपाउंड उसमें सही से पड़ा है कि नहीं पड़ा है। फिर आता है इजी ओपन कैंस, तो जो इजी ओपन वो पीलिंग वाले कैंस होते हैं, ऊपर से ऐसे करके खुल जाते हैं बिना काटे, तो वो वाले के कैंस की भी इसमें बात करिए। Can ends full panel easy open pull tab, तो पुल टैब कैसे काम करती है ये भी इसमें लिखा है। डबल सीम्स के बारे में लिखा है और डबल सीम्स को पूरा क्लासीफाई किया है। Bottom hook, counter seam, crossover, end hook, free space, overlap, सारे के सारे डेफिनेशंस बताए और डायग्राम्स के साथ भी इसको एक्सप्लेन कर रखा है। तो अगर आप इस बुक को देखेंगे, पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही सुंदर एक्सपोजर हो जाएगा कैन डिफेक्ट्स के बारे में भी और कैन की सीलिंग के बारे में भी। ऑल्दो हमने उसमें पहले एक वीडियो हम लोग कर सकते हैं, कर चुके हैं, आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं, मैं लिंक शेयर कर दूंगा। फिर आता है can construction and integrity factor. तो मेटल प्लेट कैसी थी, ऑर्गेनिक कोटिंग कैसे करी है, कैन बॉडी मैन्युफैक्चरर्स कौन से हैं, थ्री पीस सोल्डर्ड कैन है कि थ्री पीस वेल्डेड कैन है कि टू पीस कैन है कि, ये सारे के सारे सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोगों को देखने चाहिए, समझने चाहिए और पढ़ने चाहिए। अगर हम लोग इसको पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपकी नॉलेज में कुछ ना कुछ ऐड होगा। बहुत अच्छा कंटेंट इसमें लिखा है, तो आप इसको जरूर देखिए, inspection dot Canada dot C A. तो बहुत कॉम्प्रहेंसिव डॉक्यूमेंट है, नीचे तक अगर आप देखेंगे तो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा कुछ देखने को मिलेगा। तो भाई दूसरा रिसोर्स अगर आप अपनी स्क्रीन पे देखेंगे तो आपको मिलेगा कि दूसरा रिसोर्स है basic components, a guide to the can defects and basic components of double seam containers. तो ये भी एक बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छी ऑनलाइन बुक अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, इसको आप देख सकते हैं। और ये AFDO की है, Association of food and drug officials, association of food and drug officials. तो ये AFDO की बुक है, 2000 नवंबर 2011 का इसमें एडिशन लिखा है। और फिर आगे इसमें भी बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन करी हैं, critical defect, main defect, minor defect, आप इसको पढ़ सकते हैं एग्जांपल्स के साथ। और फिर सारे के सारे क्लासिफिकेशन इन्होंने दे रखा है, पिक्टोरियल प्रेजेंटेशंस भी हैं, अगर आप स्क्रॉल करके देख पा रहे हो तो क्लासिफिकेशन दिया है, मेजर डिफेक्ट्स, माइनर डिफेक्ट की बात करिए, और फिर अलग अलग कैंस को एक्सप्लेन किया है कि कौन कौन से कैंस किस किस प्रकार से हो सकते हैं और उसमें क्या क्या डैमेजेस, क्या क्या रिस्क, क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो भाई ये तो बात थी कि दो कैंस, सॉरी दो रिसोर्सेज ऐसे जिसमें कि आप ढूंढ सकते हैं और आपको बहुत अच्छा लिटरेचर मिल सकता है। तो अब वापस चलते हैं अपने कंटेंट की तरफ, और मैंने भी जो अपना कंटेंट बनाया है इस प्रेजेंटेशन में जो मैं आपको दिखा रहा हूँ उसमें काफी सारा पोर्शन इन्हीं दो रिसोर्सेज से मैंने लिया है। तो अगर आप उसको चाहें, अगर आप उसको, आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली आप उसको देख सकते हो। तो बात करते, कर रहे थे रिसोर्सेज की कि एक तो मैंने बताया आपको कि inspection dot Canada dot C A बहुत अच्छा एक इंफॉर्मेशन, बहुत अच्छा एक आर्टिकल है इसमें जो कॉम्प्रिहेंसिव है और एक ऑथेंटिक सोर्स, सोर्स का दिया हुआ है। और दूसरा हमने चर्चा करी कि association of food and drug officials की जो बुक है उसमें क्या क्या लिखा हुआ है। तो ये पेंसिल्वेनिया, जो यॉर्क पेंसिल्वेनिया से पब्लिश हुआ है, 2011 का एडिशन है, इसमें भी बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव चीजें एक्सप्लेन करी हैं canning कैन डिफेक्ट्स के बारे में। तो अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप इन दोनों बुक्स को फॉलो कर सकते हैं और इसमें देख सकते हैं कि इसमें क्या लिखा है और उसके हिसाब से आप अपना जो एक्सप्लेनेशन है उसके हिसाब से आप अपना आउटलुक जनरेट कर सकते हैं। तो अब थोड़ा आगे चलते हैं। तो जब आगे जाएंगे तो हम देख रहे हैं कि विजिबल कैन स्पॉइलेज डिफेक्ट्स फिर कौन से होते हैं, कौन से ऐसे डिफेक्ट्स हैं जो कि विजिबल हों, जिसको हम लोग देख सकते हैं और उसके कारण क्या होते हैं। तो विजिबल डिफेक्ट्स में एक सबसे इंपॉर्टेंट डिफेक्ट्स आता है स्वेल। स्वेल बोलते हैं कि जब कैन अपना स्वेल हो गया हो तो अंदर से गैस फॉर्मेशन हो जाएगी तो कैन फूल जाता है, स्वेल हो जाता है। तो गैस फॉर्मेशन होने के बहुत सारे रीजन होते हैं और अलग अलग डिग्री का स्वेलिंग हो सकती है, थोड़ा सा भी स्वेलिंग हो सकती है, थोड़ा सा बल्जिंग और ज्यादा भी हो सकती है, कभी कम भी हो सकती है, कभी लीकेज शुरू हो सकती है उसमें, और ऐसे बहुत सारे जब प्रेशर बिल्डअप हो जाएगा कैन के अंदर तो बहुत सारे रीजन, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। तो इनके रीजंस क्या है? तो पहला रीजन तो है कि ओवरफिलिंग। अगर हम लोग ओवरफिलिंग कर देते हैं तो ओवरफिलिंग और failure to draw a proper vacuum, तो अगर वैक्यूम प्रॉपरली नहीं बनेगा तो इसका मतलब आपका कैन डिफेक्ट आ सकता है। दूसरा रीजन है अंडर प्रोसेसिंग, यानी कि जितनी देर प्रोसेस करना था, जितने टेम्परेचर पे प्रोसेस करना था, हमने उसको उससे कम टेम्परेचर पे प्रोसेस किया या कम टाइम ड्यूरेशन के लिए प्रोसेस किया, तो फिर उससे क्या होता है, उससे माइक्रोबियल स्पॉइलेज हो सकती है, गैस प्रोडक्शन हो सकता है। ये हम लोगों ने देखा और, और भी जाके आगे देखेंगे। तीसरा कैटेगरी है पोस्ट प्रोसेस कंटेमिनेशन, की प्रोसेस तो कर लिया लेकिन उसके बाद प्रॉपरली इमीडिएटली हमने पैक नहीं किया, अगले दिन के लिए छोड़ दिया या दो दिन के लिए छोड़ दिया, तो इस टाइप से जब देखते हैं तो that is called as the post process contamination. और चौथा है time lag between closing and processing.
कि भाई हमने कैन क्लोज कर दिया और उसके बाद तीन घंटे तक पड़ा रहे, तो जब तीन घंटे तक पड़ा रहा वो तो जो हमारा एग्जॉस्टिंग का इफेक्ट तो खत्म हो गया। तो इसलिए time lag between closing and processing it should be as prompt as possible, so microbial gas production may be there. फिर आता है लास्ट में पांचवा नंबर की नॉन माइक्रोबियल गैस प्रोडक्शन, कि भाई हमको जैसे ही इंडिकेशन मिला तो हम लोग उसके बाद लग गए, लेकिन नॉन माइक्रोबियल गैस प्रोडक्शन अगर है तो हाइड्रोजन स्वेल है, gas production from a chemical reaction of product with the metal plate. तो मेटल प्लेट के साथ जब वो रिएक्शन uh, करता है एसिड, खासकर जो फ्रूट एसिड्स होंगे, तो फिर हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। हम लोग आगे जाके देखेंगे, एक एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा डेफिनेटली। तो कुल मिला के overfilling, under processing, post process contamination या फिर time lag between closing and processing and many times hydrogen swell, तो these can be some of the reasons जिसकी वजह से स्वेल वाली कंडीशन आती है और डिफेक्ट्स हमको देखने को मिलते हैं। तो अब जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है या जो पर्टिकुलर कोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो एग्जामिनेशन अक्सर पूछा जाता है, कुछ कुछ डिफेक्ट्स की बात करेंगे। तो पहला कैटेगरी जो डिफेक्ट की है तो वो है स्वेल, जैसा हमने बात करी, और स्वेल के बहुत सारे डिग्रीज हो सकती हैं। स्वेल अलग अलग लेवल से अलग अलग सीवियरिटी के साथ देखा जा सकता है। सो अलग अलग लेवल का पॉजिटिव प्रेशर बिल्डअप हो जाता है। तो पहली कंडीशन को कहलाती है फ्लिपर, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लिपर। तो फ्लिपर का जैसे नाम से हमको पता लग रहा है, सो बल्ज एंड नहीं होते हैं, प्रेशर तो होता है अंदर, बिल्डअप तो होता है प्रेशर, लेकिन कैन एंड्स जो है they are flat, both ends are flat. ये इसका करेक्टरिस्टिक है। क्या दोनों एंड्स क्या होंगे, फ्लैट होंगे। ये एंड भी फ्लैट है और ये एंड भी कैन का फ्लैट है। लेकिन अगर हम but one end becomes convex when pressure is applied, अगर हम इधर से प्रेशर अप्लाई करते हैं थोड़ा सा, ये देखो ये इधर से प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं नीचे से, तो जब नीचे से प्रेशर अप्लाई किया तो एक कैन एंड क्या हुआ, वो बल्ज हो गया, यहाँ बाहर निकल गया। So there is bulging in one of the can ends when you apply pressure on either of the sides. तो ऊपर वाली तरफ करेंगे तो नीचे की तरफ बल्ज कर जाएगा। तो ऐसा जो सिचुएशन है that is what is called as the flipper, इसको हम लोग बोलते हैं फ्लिपर। और फिर जब आपने हाथ रिलीज किया तो फिर दोबारा वो वैसा ही हो जाएगा, फिर दोबारा दोनों के एंड्स, एंड्स नॉर्मल हो जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि बहुत कम मात्रा में गैस अभी बनी है, अभी स्पॉइलेज का इनिशिएशन ही हो रहा है, तो that is what is indicated by this. दूसरा कंडीशन है कि स्प्रिंजर बोलते हैं उसको हम लोग, क्या बोलते हैं, स्प्रिंजर। तो इसमें दोनों एंड्स बल्ज्ड होते हैं, both the ends they are bulged, दोनों एंड्स क्या है, फूले हुए हैं। देखो आप दो देख सकते हैं, दोनों एंड्स क्या है, these are bulged out, both the ends they are bulged out. अब हम क्या करेंगे, अब अगर उसने प्रेशर लगाया, क्योंकि ये स्प्रिंजर है, अगर हम अब इसको प्रेस करेंगे तो ये स्प्रिंग की तरह काम करेगा। स्प्रिंग को दबाते हैं दब जाता है, छोड़ते हैं तो फिर निकल जाता है, फिर दबाते हैं दब जाता है, फिर छोड़ते हैं तो फिर दोबारा रिलीज हो जाता है, क्योंकि पॉजिटिव प्रेशर इसके अंदर बना है, बिल्डअप हुआ है दोनों तरफ, तो इसलिए there is a net positive pressure inside the can. तो प्रेशर लगाएंगे तो थोड़ा सा वो प्रेस हो जाएगा, जो गैप है वो थोड़ा सा दब जाएगा, लेकिन फिर अगर प्रेशर रिमूव करेंगे तो हमको देखने को मिलेगा कि वापस हम उसी पॉइंट पे, उसी स्टेज पे आ गए। Both flipper and springer indicates that this is the initial stage of hydrogen swell.
हाइड्रोजन स्वेल की अगर इनिशियल स्टेजेस में ये चेंजेस आ रहे हैं तो इसका मतलब वो फ्लिपर और स्प्रिंजर हो सकता है, दोनों में ही इस प्रकार के चेंजेस आते हैं। इसके कॉज क्या होते हैं बेसिकली फ्लिपर स्प्रिंजर के? इनसफिशिएंट एग्जॉस्टिंग, अगर एग्जॉस्टिंग प्रॉपर नहीं करी है, overfilling of the can, overfilling कर दी है तो भी फिर वो गैस फॉर्मेशन कहाँ से आएगा, और फिर denting of can with changes in the temperature, अगर टेम्परेचर बदल जा रहा है तो कभी कभी डेंटिंग भी हो जाती है, तो उसके हिसाब से भी अंदर से वो बल्ज कर सकता है। तो कुल मिला के फ्लिपर और स्प्रिंजर दोनों ही इनिशियल लेवल के कंडीशंस हैं when we go for the swell. अब तीसरा आता है द सॉफ्ट स्वेल। तीसरा कंडीशन है द सॉफ्ट स्वेल, और सॉफ्ट स्वेल का जैसे हमको नाम से ही पता लग रहा है कि ये सॉफ्ट स्वेल है, तो सॉफ्ट स्वेल में बेसिकली कैन एंड्स को अगर हम थंब से प्रेस करते हैं, दोनों एंड्स क्या हैं, बल्ज तो हैं, दोनों एंड्स क्या हैं सॉफ्ट स्वेल में, they are the bulged ends, लेकिन अगर हमने यहाँ से प्रेस किया, उसको थंब से प्रेस करते हैं, तो थंब से प्रेस करने के बाद वो दब जाता है, मतलब थंब का एक इंप्रेशन आपको मिल जाएगा। यहाँ अगर आप गौर से देखेंगे यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा इसका जो कैप है वो नीचे दब गया, जहां पे थंब था उसने अपना जगह दे दी उसको थंब को प्रेस करने के साथ। लेकिन अगर ये हार्ड स्वेल होता, जैसा कि आप दूसरी इमेज में देख सकते हैं हार्ड स्वेल, अगर ये हार्ड स्वेल होगा तो भाई आप थंब से प्रेस करो तो ये नहीं दबने वाला है, that is why it is a hard swell. आपने अगर थंब से प्रेस किया कैन के एंड को तो कैन का एंड दबेगा नहीं बिल्कुल भी, तो अगर वो नहीं दबेगा, कोई भी मार्क फॉर्मेशन उस पर नहीं होगा, इसका मतलब it is a hard swell kind of condition. The can with a hard swell has both ends bulged and it contains high gas pressure that neither end could be dented by hand. तो किसी भी एंड को अगर हम हाथ से प्रेस कर रहे हैं तो नहीं दब पाएगा, इस प्रकार की सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं हार्ड स्वेल। अब हाई गैस प्रेशर में distort the ends of the seam, तो अब इसके समस्याएं कहाँ आ रही हैं कि अगर प्रेशर बन जाएगा, हाई एंड प्रेशर हो जाएगा, तो भाई आपका जो साइड सीम्स का जो हाई प्रेशर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा, लीकेज उसमें से हो सकती है। Finally the product में बस्ट ऑल्सो, अगर प्रेशर बनता जाएगा बनता जाएगा बनता जाएगा तो जो कैन है वो बस्ट भी हो सकता है। And decompose food has offensive and sour odour, तो इस प्रकार का कैन जो बल्ज आउट हो चुका है, अगर उसके कैन कंटेंट्स को हम कंज्यूम करते हैं तो हमको ये समझ में आएगा कि वो बहुत ही ज्यादा उसका तीखा और टेढ़ा और अनडिजायरेबल काइंड का फ्लेवर उसमें रहता है, because it is the decomposed situation and it is not fit for consumption. ऐसे कैन के कंटेंट कंजम्पशन के लिए फिट नहीं होते हैं because they may contain toxins, Clostridium botulinum उसमें हो सकता है। पांचवा जो हमारे पास डिफेक्ट आता है उसको हम लोग बोलते हैं द ब्रीदर, उसको बोलेंगे द ब्रीदर। ब्रीदर मीन्स जो थोड़ी थोड़ी सांस ले सकता है। So a can with a minute leakage, बहुत ही माइन्यूट लीकेज है उसमें, a minute leakage that permits air to move in and out. Air को तो वो परमिट कर रहा है इन और out, but does not necessarily allow the microorganisms to enter. लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी उसके अंदर आ जाएंगे, इसकी आ, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन डेफिनेटली एयर उसमें से अंदर बाहर जा सकती है। So that is how it is there. So there is no vacuum और पॉजिटिव प्रेशर इनसाइड। तो जब ब्रीदर होता है तो सांस तो ले सकता है, लेकिन कोई पॉजिटिव प्रेशर उसमें नहीं बना, और the food remains fit for consumption. ये इसकी खासियत है कि ब्रीदर के बाद food remains fit for consumption. लेकिन जब लीकर की बात करेंगे, लीकर में very small leakage possibly be due to the faulty seam और पिन होल। यहाँ पे आप देख सकते हैं पिन होल बने, तो this is a small pin hole. तो ये जो फॉल्टी सीम या पिन होल की कंडीशन है, उससे क्या होता है, करोजन हो जाएगा अंदर और फिर गैस फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। So that is what is called as a leaker, उसको हम लोग लीकर कहते हैं। और आगे चलते हैं, एक एक और कॉमन डिफेक्ट है which is called as the flat sour, उसको बोलते हैं फ्लैट सार। यहाँ पे अगर आप कैन के एंड्स देख सकते हैं, the can ends they are flat, caused by under sterilization or under processing, no gas formation, but the sour odor or acidity is normal. तो हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों फ्लैट, इसके कैन एंड्स क्या हैं, दोनों के फ्लैट हैं, लेकिन अगर हमने इसको प्रॉपरली प्रोसेस नहीं किया, अंडर स्टरलाइज किया, अगर 20 मिनट करना था 15 मिनट किया, आधा घंटा करना था तो 10 मिनट किया, इस टाइप की अगर सिचुएशन है तो हम लोगों को मिलता है फ्लैट सार। फ्लैट सार का मतलब can remains flat but the product becomes sour, products खट्टा हो जाता है और कैन एंड्स जो है वो फ्लैट ही रहते हैं। इस टाइप की सिचुएशन को बोलते हैं फ्लैट सार। आठवीं सिचुएशन है बर्स्टिंग ऑफ द कैन. अगर प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाए कैन के अंदर तो कोई डिकम्पोजिशन रिएक्शन स्टार्ट हो जाए तो then it may burst. So that is also one of the important condition and the risky one as well. तो अब बात करते हैं हाइड्रोजन स्वेल की। हाइड्रोजन स्वेल में बहुत सारी चर्चा होती है, एग्जामिनेशन में भी इन्हीं में से क्वेश्चन आता है, फ्लिपर, स्प्रिंजर, हाइड्रोजन स्वेल में से। और अगर हम इसको एक्सप्लेन करें तो basically it is independent of the microbial spoilage, यानी कि अगर हाइड्रोजन स्वेल हुआ है तो उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कोई रोल नहीं है भाई, ये हमको समझना है, ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आता है formation of hydrogen gas in the can following internal corrosion. तो अंदर क्या है, उसके अंदर करोजन होगा, कहीं ना कहीं से करोजन होगा, और फिर क्या पॉसिबल रिएक्शन होता है that the iron along with the citric acid converts into the iron two citrate, iron two citrate मिलेगा और फिर हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी। तो इस टाइप से एक रिएक्शन बनता है जिसको आप अपने दिमाग में रख सकते हो। This is what is the hydrogen swell. This reaction is accelerated by oxygen and colouring matter. तो अगर ऑक्सीजन होगी या कोई कलरिंग मैटर होगा तो रिएक्शन आपका फास्ट हो जाता है। And it is chiefly associated with fruit such as plum, cherries, raspberry, क्योंकि उसका पीएच फ्रूट्स का इकट्ठे वाले फ्रूट लेने पड़ेंगे तभी उसका पीएच आपका तीन, साढ़े तीन, चार, साढ़े चार के आसपास आएगा। अगर उससे ज्यादा पीएच है तो आप फिर इस चीज को रिलिश नहीं कर सकते हो, आप इस चीज को नहीं सीख सकते हो।
So it is not reported in the canned meat foods, though hydrogen swell may be quite harmless, but can be differentiated from those which are blown due to the growth of bacterial bacteria and yeast. यानी कि हमको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते थे हम लोग जब बल्क में हम लोग प्रोसेसिंग करते हैं, लेकिन अगर हाइड्रोजन स्वेल हुआ और अगर हमने प्रोसेसिंग प्रॉपरली करी है, हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं, तो definitely you will be in a position to do it. फिर आता है all the blown tins, leakers, springers, flat sours are unfit for consumption. ये ध्यान में देने बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि भाई फ्लिपर हो गया, स्प्रिंजर हो गया, लीकर हो गया, तो भले ही चाहे स्पॉइलेज हुई है, आपको दिख रही है या नहीं दिख रही है, लेकिन आप डेफिनेटली उस फूड को डिस्कार्ड करें, आप उसको ना खाएं। तो that is how it is extremely important. तो इस प्रकार से हमने देखा कि अलग अलग टाइप के डिफेक्ट्स होते हैं, उसके अलग अलग क्लासिफिकेशन। तो दोस्तों कैन डिफेक्ट्स डिस्कस करने के साथ ही ये टॉपिक भी लगभग फिनिश हो जाता है। और canning हमने पढ़ा, इससे पहले Thermal Processing पढ़ा, canning के प्रोसीजर्स पढ़े, canning के एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, लिमिटेशंस, कंडीशंस, ये सब चीज हमने पढ़ा और आज फिर कैन डिफेक्ट्स को भी पढ़ा। मैं समझता हूँ आपको कुछ कुछ basic fundamental information can defects के बारे में मिली होगी। तो आज के वीडियो को यहीं क्लोज करेंगे, आप देखते रहिए और कुछ नए टॉपिक के साथ मैं बहुत जल्दी आऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।